हेलो फ्रेंज आज का हमारा टॉपिक है एड्रीनल ग्लेंड इस आर औरेंज कलर्ड एंडोग्राइन ग्लेंड विच इस लोकेटिड ऑन दे टॉप ओफ बॉध किड्निस इसके दो पार्ट्स होते हैं एड्रीनल कोर्टेक्स एड्रीनल मैडूला ठीक है आपको अगर एक्जा हाइपर तो एकदम देखने से थोड़ा क्लियर हो जाता है कि आपको उस चीर्स के बारे में पता है तो सबसे पहले जो कॉर्टेक्स एड्रीनल कॉर्टेक्स है उसका भी हाइपर और हाइपो हाइपर स्कृषिन की वज़े से कशिंग सिंड्रॉम है याद रखना जो इसमें सिंड्रॉम आता है और पिटूटरी वाली में आता है कशिंग डिजीज और दूसरा आता है हाइपर एल्डोस्टिरोनिज्म फिर उसके बाद होता है हाइपो स्कृषिन की वज़े से एडिसन्स इजीज और कंजनाइटल अड्रेनल हाइपर प्लेस जा सकता है और ज स्क रेशन ओफ दा ग्लूकोकॉर्टिकॉइट्स जो ग्लूकोकॉर्टिकॉइट्स अनकी स्कृषिन बढ़ जाती इसकी वज़े से कशिंग सिंड्रॉम होता है इसके साइन एंज स्ंटम क्या मिलेंगे पेशियन में मून शिप, मून फेस होगा, बफलो हंप, पोर्ट बैल होगी purple stride मिलेंगे और thinning of the extremities जो extremities है वो thin हो जाएंगी pigmentation of the skin facial redness मिलेगी hirsutism होगा और hyperglycemia होगा patient में hypertension और wound healing भी poor होगी उसमें ठीक है इसकी diagnosis हम कैसे कर सकते है blood sugar level देखना है cortisol level urine examination kft करा सकते USG और इसमें treatment क्या देना है जैसे alpha blockers दे सकते हैं ठीक है alpha blockers में जैसे tera zosin, pra zosin या doxa zosin हो गया beta blockers में etinolol, propanolol जैसे क्योंकि उसमें hypertension मिलेगा इस patient में तो जो BP उसको maintain करना है hyperglycemia मिलेगा तो उसकी sugar level को भी maintain करना है तो जो symptomatic treatment है वो तो चलेगे बागी alpha blockers देते हैं उसमें फिर उसके बाद इसकी hyper की हमने एक disease पढ़ ली फिर उसके बाद आते है hyposcretion में हम पढ़ते हैं Addison disease Addison disease क्या होती है it is the failure of the adrenal cortex to screen the corticosteroids ठीक है जो corticosteroids है उनकी जो scretion है वो कम होती है जब cortex के तो उसकी वज़े से होती है Addison disease है इसकी तीन टाइप है primary, secondary और tertiary इसमें क्या क्या symptom मिलेंगे, pigmentation of skin मिलेगा, muscular weakness है, nausea, vomiting, diarrhea, loss of body weight और इसमें patient को hypotension मिलेगा hyposcretion तो hypotension, hyper है तो hypertension और cardiac output कम हो जाएगी और hypoglycemia मिलेगा, just इसकी opposite ही है सारे symptoms और diagnosis इसकी भी blood cortisol level देखने, aldosterone का level, urine examination करनी है then we come to pheochromocytoma यह कहते है, it is characterized by hyperscription of the catecholamines, जो catecholamines है उनके ज्यादा scretion की वज़े से होता है, pheochromocytoma, ठीक है, it is caused by tumors of the cell of adrenal medulla, medulla की cells उनके tumors की वज़े से होता है, pheochromocytoma, इसमें clinical feature, nausea, vomiting fever, headache, chest pain, palpitation, polyurea मिलेगा, anxiety मिलेगी और tachycardia, weight loss हो जाएगा, hyperglycemia है और इसका भी urine test कराने और catecholamines का जो level है वो चेक करने और बाकी symptomatic treatment होता है, ठीक है, तो यह हो गया हमारे disorder of adrenal gland, thank you झाल कुशन है झाल कुशन मिलेगी और दो यहागा